covid-19 के चलते बॉल को स्वेट या Saliva से शाइन करने से बीमारी फैल सकती है, इसलिए थूक या पसीने से बॉल को चमकाना cricket boards ने बैन कर दिया है। लेकिन इससे Fastbowlers को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। बॉल को स्विंग कराने के लिए एक साइड ड्राई और दूसरी साइड शाइनी होना ज़रूरी होता है, या फिर बॉल एक साइड से हैवी हो, ठीक जैसे टेप बॉल cricket में होता है। बिना स्विंग के Fastbowlers एक तरह से गेम से बाहर हो जाते हैं, खासकर सब कॉन्टिनेंट कंडीशंस में जहां पिच भी Fastbowlers का साथ नहीं देती। इससे बैट और बॉल के बीच में कंपटीशन एक तरफा हो सकता है। ऑस्ट्रेलियाई निर्माता कंपनी कुकाबुरा ने एक वैक्स एप्लीकेटर बनाया है, जिससे आप गेंद को बिना पसीने और थूक की मदद से भी चमका सकते हैं। वहीं इसका इस्तेमाल सीधे तौर पर गेंद की शाइनिंग को बरकरार रखने के लिए किया जाएगा। सभी इस बात से संतुष्ट हैं कि अंपायर की देखरेख में इस वैक्स का इस्तेमाल किया जा सकता है, जिससे खिलाड़ियों को भी मदद मिलेगी। वहीं एक नया एप्लीकेटर समस्या का एक संभावित समाधान है। हालात को देखते हुए कुकाबुरा वैक्स एप्लीकेटर तैयार कर रही है। कंपनी के एमडी ब्रेट एलियट ने कहा, हम गेंद चमकाने के पारंपरिक तरीकों को बदलने के लिए एक वैक्स एप्लीकेटर पर काम कर रहे हैं। अंपायरों की निगरानी में इसका इस्तेमाल किया जाएगा। एक छोटे से स्पंज के ऊपरी हिस्से पर खास तरह के मोम की परत होगी। इसे प्लेयर्स या अंपायर्स आसानी से जेब में रख सकेंगे। ऑस्ट्रेलियन इंस्टीट्यूट ऑफ sports ने साफ कर दिया है कि भविष्य में गेंद चमकाने के लिए थूक, पसीने या लार का इस्तेमाल नहीं किया जा सकेगा। इलियट के मुताबिक वैक्स एप्लीकेटर एक महीने में बाजार में आ सकता है। हालांकि मैच के दौरान ही इसके सही नतीजे सामने आ सकेंगे। ऐसा नहीं है कि हमें इसे हमेशा के लिए ही बनाना है, बल्कि इससे cricket के वापसी में मदद मिलेगी और cricket मैदान पर जल्द वापस आ पाएगा। 12 महीने पहले इसका नाम किसी ने सुना नहीं था, लेकिन अब ये काम में आ सकता है। Cricket ball manufacturing companies artificial चीज़ों से भी cricket बॉल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे बॉल स्विंग कराने के लिए शाइनिंग करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस वीडियो में इतना ही। Channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए।